हेलो दोस्तों, Speedy Current Affair varshikank June Edition आ गया है, जो अपडेटेड जुलाई 2023 से लेकर 1 जून 2024 तक है। आज का वीडियो मई मंथ का वन लाइनर है, जो पूरे मंथ का निचोड़ है। मेरा नाम Priyanka है और मेरी क्लास में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। 1 मई 2024 को किस देश ने लंबे समय से चले आ रहे मुद्रा संकट के बीच नई मुद्रा लॉन्च की है? किस देश ने लंबे समय से चल चले आ रहे मुद्रा संकट के बीच नई मुद्रा लॉन्च की है? जिम्बाब्वे देश। 1 मई 2024 को किसे सरकार द्वारा प्रतिष्ठित नवरत्न का दर्जा मिला है? I R E D A. एक मई 2024 को किस राज्य का स्थापना दिवस मनाया गया? 1 मई 2024 को किस राज्य का स्थापना दिवस मनाया गया? गुजरात तथा महाराष्ट्र। गुजरात तथा महाराष्ट्र। 1 मई 2024 को I Q air I Q air के विश्व गुणवत्ता सूचकांक, विश्व वायु गुणवत्ता सूचकांक में कौन शीर्ष पर रहा? काठमांडू। 1 मई 2024 को किस देश में रुआंग ज्वालामुखी फटा है? 1 मई 2024 को किस देश में रुआंग ज्वालामुखी फटा है? इंडोनेशिया। 1 मई 2024 को किस एडटेक कंपनी ने टाइम्स की वैश्विक रैंकिंग में शीर्ष स्थान हासिल किया है? इमेरिटस कंपनी ने। किस देश के एशियाई कैरम चैंपियनशिप में पुरुष और महिला युगल का खिताब जीता है? भारत देश। किसे भारतीय नौसेना का वाइस चीफ बनाया गया है? किसे भारतीय नौसेना का वाइस चीफ बनाया गया है? कृष्णा स्वामीनाथन को। भारत अगले पाँच वर्षों के लिए किस देश के प्रशासनिक अधिकारियों को प्रशिक्षित करेगा? बांग्लादेश।
2 मई 2024 को भारतीय सेना और पुनीत बलान ग्रुप ने कहाँ में देश का पहला संविधान गार्डन बनाया है? पुणे में। भारत में बीडब्ल्यूएफ विश्व जूनियर बैडमिंटन चैंपियनशिप 2025 की मेजबानी कौन करेगा? भारत में बीडब्ल्यूएफ विश्व जूनियर बैडमिंटन चैंपियनशिप 2025 की मेजबानी गुवाहाटी करेगा। 2 मई 2024 को शोधकर्ताओं ने किस देश में दुनिया का सबसे गहरा ब्लू होल खोजा है? मैक्सिको देश ने। छियालीसवीं अंटार्कटिक संधि सलाहकार बैठक की मेजबानी किसने की? भारत ने। 2 मई 2024 को अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महासंघ ने किसे ग्रैंड मास्टर की उपाधि से सम्मानित किया है? अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महासंघ ने किसे ग्रैंड मास्टर की उपाधि से सम्मानित किया है? वैशाली रमेश बाबू को। 2 मई 2024 को किसने भारत का पहला AI powered tax filing app पेश किया है? EZ टैक्स ने। 3 मई 2024 को संपन्न गल्फ यूथ गेम्स एमिरेट्स 2024 में कौन शीर्ष पर रहा? यूएई। राष्ट्रीय हॉकी राष्ट्रीय महिला हॉकी लीग 2024 की शुरुआत कहाँ हुई है? रांची में। 3 मई 2024 को किस राज्य सरकार ने नक्षत्र सभा नक्षत्र सभा खगोल पर्यटन अभियान की घोषणा की है? उत्तराखंड राज्य सरकार ने। किसे green Oscar Whitley gold awards 2024 मिला है? किसे green Oscar Whitley gold awards 2024 मिला है? पूर्णिमा देवी वर्मन को।
कौन सा देश कौन सा देश चंद्रमा के सुदूर हिस्से के लिए चांग ई सिक्स मिशन लॉन्च किया है? चीन। तीन मई 2024 को एनपीसीआई इंटरनेशनल पेमेंट्स लिमिटेड ने यूपीआई जैसी सेवाओं के लिए किस देश के साथ समझौता किया है? नामीबिया देश के साथ। तीन मई 2024 को भारत और इंडोनेशिया के बीच संयुक्त रक्षा सहयोग समिति की बैठक कहाँ आयोजित हुई है? नई दिल्ली में। पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र के सबसे पुराने प्रमाण वाली प्राचीन चट्टानें कहाँ पाई गई है? ग्रीनलैंड में पाई गई। टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 में अमूल किस देश का प्रायोजक बना है? अमेरिका एवं दक्षिण अफ्रीका देश। चार मई 2024 को जारी वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2024 में कौन शीर्ष पर रहा है? नॉर्वे। भारत का स्थान 159 है। चार मई 2024 को किसने नो झंझट लाइफ इंश्योरेंस फटाफट अभियान नो झंझट लाइफ इंश्योरेंस फटाफट अभियान शुरू किया है? H D F C life. चार मई 2024 को किसने वायुसेना प्रशिक्षण कमान का कार्यभार संभाला है? नागेश कपूर ने। नागेश कपूर ने वायुसेना प्रशिक्षण कमान का कार्यभार संभाला है। चार मई 2024 को ओ ई सी डी ने अगले दो वर्षों में भारत की जीडीपी वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? 6.6 प्रतिशत। चार मई 2024 को किसे जीएसटी अपीलीय न्यायाधिकरण का प्रमुख नियुक्त किया गया है? संजय मिश्रा। संजय मिश्रा को जीएसटी अपीलीय न्यायाधीकरण न्यायाधिकरण का प्रमुख नियुक्त किया गया है।
4 मई 2024 को किसने दूसरी बार AFC अंडर 23 एशियाई कप जीता है? जापान। किसने दूसरी बार AFC अंडर 23 एशियाई कप जीता है? जापान। UNFPA की बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? नीरू यादव। UNFPA की बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? नीरू यादव ने। भारत के CAG भारत के CAG ने लेखा परीक्षा विशेषता बढ़ाने के लिए किस देश के महालेखा प्रशिक्षक के साथ समझौता किया है? नेपाल देश। 4 मई 2024 को यूनिसेफ इंडिया की नेशनल एम्बेसडर कौन बनी है? यूनिसेफ इंडिया की नेशनल एम्बेसडर कौन बनी है? करीना कपूर खान। किस राज्य के हाई कोर्ट ने बाल विवाह को रोकने के लिए सरपंच को जिम्मेदारी ठहराया है? किस राज्य के हाई कोर्ट ने बाल विवाह को रोकने के लिए सरपंच को जिम्मेदारी ठहराया है? राजस्थान। 4 मई 2024 को IRBI report के अनुसार 2000 रुपये में कितने नोट बैंकिंग प्रणाली में वापस आए हैं? 97.76 प्रतिशत। 5 मई 2024 को किस देश ने आधिकारिक तौर पर भारतीय योग्य पद्धति को अपनाया है? किस देश ने आधिकारिक तौर पर भारतीय योग्य पद्धति को अपनाया है? पाकिस्तान देश। किसे जम्मू कश्मीर के लिए किसे जम्मू कश्मीर के लिए ग्रैपलिंग कमेटी का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? सानिया कादरी को।
पाँच मई 2024 को दुनिया के सबसे बड़े चुनाव को देखने के लिए कितने देशों के 75 प्रतिनिधि मंडल पहुंचे हैं? तेईस देशों के। पाँच मई 2024 को पेंशन विभाग ने सरकारी सेवानिवृत्त लोगों के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया? भविष्य पोर्टल। पाँच मई 2024 को भ्रष्टाचार के कारण किस देश के खिलाड़ी डोवेन थॉमस पर पाँच साल का प्रतिबंध लगा है? West Indies. पहली अगली पीढ़ी पहली अगली पीढ़ी के अपतटीय गश्ती जहाज का उद्घाटन कहाँ हुआ है? गोवा। हार्वर्ड कार्यक्रम शुरू करने वाला भारत का पहला विश्वविद्यालय कौन बना है? चंडीगढ़ विश्वविद्यालय। हार्वर्ड कार्यक्रम शुरू करने वाला भारत का पहला विश्वविद्यालय बना है। किस हॉलीवुड अभिनेत्री को कांस फिल्म फेस्टिवल में पाल्मे डी और से सम्मानित किया गया है? किस अभिनेत्री को कांस फिल्म फेस्टिवल में पाल्मे डी और से सम्मानित किया गया है? Meryl Streep. पाँच मई 2024 को किस आईआईटी को उसके लागत प्रभावी इन्वर्टर के लिए पेटेंट प्रदान किया गया है? आईआईटी पटना। 6 मई 2024 को भारत और किस देश ने इंटरबैंक सिस्टम पर यूपीआई लॉन्च करने के लिए सहमति व्यक्त की है? भारत और किस देश ने इंटरबैंक सिस्टम पर यूपीआई लॉन्च करने के लिए सहमति व्यक्त की है? घाना देश ने। किस राज्य के किस राज्य के अजरख को जीआई टैग मिला है? किस राज्य को किस राज्य के अजरक को जीआई टैग मिला है? गुजरात, कच्छ गुजरात।
6 मई 2024 को किसने मैड्रिड ओपन टेनिस का एकल खिताब जीता है? Iga Swiatek and Andrey Ruble Rublev. Iga Swiatek and Andrey Rublev. 6 मई 2024 को मियामी ग्रैंड प्रिक्स किसने जीता जीती है? लैंडो नॉरिस। लैंडो नॉरिस ने मियामी ग्रैंड प्रिक्स जीती है। किस देश ने भारतीय क्षेत्रों को दर्शाने वाला सौ रुपये का नोट, नया नोट जारी किया है? किस देश ने भारतीय क्षेत्रों को दर्शाने वाला सौ रुपये का नया नोट जारी किया है? नेपाल। 6 मई 2024 को कौन भारतीय महिला हॉकी टीम की नई कप्तान बनी है? सलीमा टेटे भारतीय महिला हॉकी टीम की नई कप्तान बनी है। 6 मई 2024 को पूरा पुरातात्विक विदों ने कहाँ सात हजार साल पुरानी प्रागैतिक ऐसी ऐतिहासिक बस्ती का पता लगाया है? साइबेरिया। भारत का पहला स्वदेशी बम्पर यूएवी लॉन्च कहाँ किया गया है? बेंगलुरु। भारत का पहला स्वदेशी बम्पर यूएवी कहाँ लॉन्च किया गया? बेंगलुरु। किस देश ने थॉमस और उबेर कप थॉमस और उबेर कप बैडमिंटन खिताब जीता है? चीन। किस देश 6 मई 2024 को किस फुटबॉल क्लब ने छत्तीसवां ला लीगा खिताब छत्तीसवां ला लीगा खिताब जीता है? Real Madrid. आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? बांग्लादेश। 6 मई 2024 को किस देश ने आधिकारिक बयान प्रदान करने के लिए एआई जनित प्रवक्ता विक्टोरिया सी विक्टोरिया सी को पेश किया है? यूक्रेन।
सात मई 2024 को सड़क सीमा सड़क संगठन बीआरओ ने कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? 65 स्थापना दिवस मनाया है। सात मई 2024 को किसने Oxford book store book cover पुरस्कार Oxford book store book cover पुरस्कार 2024 जीता है? भावी मेहता ने। भारत और किस देश ने लोकल करेंसी सेटलमेंट सिस्टम पर हस्ताक्षर किए हैं? नाइजीरिया। सात मई 2024 को 26 आसियान भारत वरिष्ठ अधिकारियों की बैठक कहाँ आयोजित की गई है? नई दिल्ली। किस देश की जनसंख्या में पिछले आठ दशकों में सबसे कम वृद्धि देखी गई है? नेपाल देश। सात मई 2024 को किस राज्य के राज्यपाल ने स्कूल ऑन व्हील्स का उद्घाटन किया? किस राज्य के राज्यपाल ने स्कूल ऑन व्हील्स का उद्घाटन किया? मणिपुर राज्य के राज्यपाल ने। किस बैंक ने अंतर्राष्ट्रीय मोबाइल नंबर के माध्यम से एनआरआई के लिए यूपीआई की शुरुआत की है? आईसीआईसीआई बैंक ने। 8 मई 2024 को भारत और किस देश के बीच पांचवी संयुक्त सीमा शुल्क समूह की बैठक लेह में आयोजित हुई है? भूटान देश। 8 मई 2024 को वायुसेना ने नैनीताल के जंगलों में लगी आग को बुझाने के लिए कौन सा ऑपरेशन शुरू किया? बॉम्बी बांकेट बॉबी बाकेट ऑपरेशन। किसने अपना स्नूकर विश्व खिताब जीता है? कायरेन विल्सन। किस देश ने तनाव के बीच सामरिक परमाणु हथियार अभ्यास की घोषणा की है? रूस देश ने। Run for Viksit Bharat run for Viksit Bharat marathon का आयोजन कहाँ किया गया? दिल्ली में।
8 मई 2024 को स्कॉट फ्लेमिंग को किस देश की पुरुष बास्केटबॉल टीम का मुख्य कोच नियुक्त किया है? भारत। किस देश की पुरुष बास्केटबॉल टीम का मुख्य कोच नियुक्त किया है? भारत। 8 मई 2024 को टी ट्वेंटी में 350 विकेट टी ट्वेंटी में 350 विकेट का आंकड़ा छूने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बने हैं? युजवेंद्र चहल। किस देश ने जू फेंगहोन जू जू फेंगहोंग को भारत में अपना नया दूत नियुक्त किया है? चीन। किस राज्य में वेस्ट नाइल बुखार वेस्ट नाइल बुखार से एक व्यक्ति की निधन हो हुआ है? किस राज्य में वेस्ट नाइल बुखार से एक व्यक्ति का निधन हुआ है? केरल राज्य में। 8 मई 2024 को खबरों में रहा सिंकुला पास किस राज्य में स्थित है? सिंकुला पास किस राज्य में स्थित है? हिमाचल प्रदेश। किस देश में माता तीर्थ औंसी महोत्सव माता तीर्थ औंसी महोत्सव मनाया गया? नेपाल देश में। 9 मई 2024 को वैश्विक प्रेषण के मामले में दुनिया का पहला देश कौन सा बना है? भारत। किसे global pride of Sindhi awards 2024 से सम्मानित किया गया है? पवन सिंधी को global pride of Sindhi award से सम्मानित किया गया है। 9 मई 2024 को किस देश की कंपनी ने मोमबत्ती के मोम से चलने वाले रॉकेट का प्रशिक्षण किया है? जर्मनी। गूगल ने वॉलेट ऐप किस देश में लॉन्च किया है? गूगल ने वॉलेट ऐप किस देश में लॉन्च किया है? भारत देश। 9 मई 2024 को किसे टी ट्वेंटी विश्व कप के लिए श्रीलंका का आधिकारिक प्रायोजक नियुक्त किया गया है? अमूल।
विश्व के तीसरे सबसे बड़े ऊर्जा जनरेटर के रूप में भारत ने किस देश को पीछे छोड़ा है? जापान देश को पीछे छोड़ा। किस राज्य सरकार ने पीरुल लाओ पैसे पाओ, पीरुल लाओ पैसे पाओ अभियान शुरू किया है? उत्तराखंड राज्य सरकार ने। 9 मई 2024 को जारी वेल्थीएस्ट सिटीज रिपोर्ट 2024 में विश्व में सबसे अमीर शहर किसे घोषित किया है? न्यूयॉर्क। 10 मई 2024 को भारत फ्रांसीसी सैन्य अभ्यास शक्ति 2024 कहाँ आयोजित किया गया? मेघालय। किस देश ने भारतीयों की वीज़ा फ्री एंट्री की समय सीमा बढ़ा दी है? श्रीलंका देश ने। 10 मई 2024 को सीडीएस जनरल अनिल चौहान की अध्यक्षता में त्रिसेवा सम्मेलन परिवर्तन चिंतन परिवर्तन चिंतन कहाँ आयोजित हुआ है? नई दिल्ली। 10 मई 2024 को किस देश के खिलाड़ी कॉलिन मुनरो ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की? न्यूजीलैंड। 10 मई 2024 को किसने मिस टीन यूएसए 2023 का खिताब लौटाया? भारतीय मूल की उमा सोफिया श्रीवास्तव ने मिस टीन यूएसए 2023 का खिताब लौटाया। 10 मई 2024 को कहाँ से सैन्य तानाशाह इदरीस डेबी ने राष्ट्रपति चुनाव जीता है? चाड। जापान के राजदूत ने भारत में कहाँ शांति स्मारक का उद्घाटन किया है? 10 मई 2024 को जापान के राजदूत ने भारत में कहाँ शांति स्मारक का उद्घाटन किया है? नागालैंड। 10 मई 2024 को किसने भारतीय नौसेना के चीफ ऑफ पर्सन का पदभार संभाला है? संजय भल्ला।
ग्यारह मई 2024 को हवा से CO2 हवा से CO2 निकालने का दुनिया का सबसे बड़ा संयंत्र कहाँ खोला गया है? हवा से CO2 निकालने का दुनिया का सबसे बड़ा संयंत्र कहाँ खोला गया है? आइसलैंड। चर्चा में रहा सोनाई रुपाई वन्यजीव अभयारण्य किस राज्य में है? सोनाई रुपाई वन्य जीव अभयारण्य किस राज्य में है? असम राज्य में। 11 मई 2024 को किस बैंक ने निष्क्रिय खाते 1 जून 2024 को बंद करने की घोषणा की है? पीएनबी पंजाब नेशनल बैंक ने। कौन सा देश यूएन में सदस्य बनने के लिए क्वालिफाई हुआ है? फिलिपिस्तान। फिलिस्तान फिलिस्तीन देश यूएनए के सदस्य बनने के लिए क्वालिफाई हुआ है। 11 मई 2024 को एमएसडीई एमएसडीई ने ड्रोन दीदी योजना ड्रोन दीदी योजना के लिए किसके साथ साझेदारी की है? महिंद्रा। 11 मई 2024 को भारत की लोक कला और जनजातीय परंपराओं को दर्शाने वाली प्रदर्शनी स्वदेश का आयोजन कहाँ किया गया है? दुबई। किस देश की संसद ने कैदियों को सेना में शामिल होने की अनुमति देने वाला विधेयक पारित किया है? यूक्रेन। किसे वैश्विक कुश्ती संचालन संस्था यूडब्ल्यूडब्ल्यू ने निलंबित किया है? बजरंग पुनिया। भारत और भूटान के बीच पांचवी संयुक्त सीमा शुल्क समूह की बैठक कहाँ आयोजित हुई है? लद्दाख। 12 मई 2024 को किस संगठन ने महिलाओं के खिलाफ हिंसा से निपटने के लिए कानून अपनाया है? यूरोपीय संघ। 12 मई 2024 को ग्लाइपो थोरैक्स पुण्यव्रताई समाचारों में देखी गई, यह किस प्रजाति से संबंधित है? कैटफिश प्रजाति से संबंधित है। बाईसवीं एशियाई टीम स्क्वैश चैंपियनशिप का आयोजन किस देश में किया जाएगा? चीन देश में। 12 मई 2024 को खबरों में रहा पाइरेनिस पर्वत किन दो देशों के बीच प्राकृतिक सीमा बनाता है? स्पेस, स्पेन और फ्रांस। 12 मई 2024 को पाकिस्तान ने किस देश के सहयोग से अपना पहला चंद्र मिशन I Q Q मार लॉन्च किया है? चीन। 12 मई 2024 को किसने एम्स के लिए दुनिया का पहला ISO four two zero zero one is to two zero two three प्रमाण प्राप्त किया है? इंफोसिस। 12 मई 2024 को दोहा डायमंड लीग में नीरज चोपड़ा ने कौन सा पदक जीता है? सिल्वर पदक। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने दिव्यांग social activist doctor K S Rajanna को किस किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? 12 मई 2024 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने दिव्यांग social social activist doctor K S Rajanna को किस पुरस्कार से सम्मानित किया है? पद्मश्री पुरस्कार। 12 मई 2024 को किस देश के पर्वतारोही कामी रीता शेरपा ने माउंट एवरेस्ट पर सर्वाधिक बार चढ़ने के विश्व रिकॉर्ड बनाया है? नेपाल। महिला हॉकी लीग के लिए किसने हॉकी इंडिया के साथ साझेदारी की है? कोका कोला। महिला हॉकी लीग ने के लिए किसने हॉकी इंडिया के साथ साझेदारी की है? कोका कोला। कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय ने किस स्थान पर कृषि एकीकृत कमान और नियंत्रण केंद्र का उद्घाटन किया है? नई दिल्ली। 13 मई 2024 को किसने thirty Sultan Al Azlan Shah trophy जीता?
सुल्तान अजलान शाह ट्रॉफी जीता जापान। भारत सरकार किस देश की सीमा पर सड़क बनाने के प्रति किलोमीटर दो करोड़ रुपए खर्च करेगी? चीन। तेरह मई 2024 को किसने सुपर बैट रैपिड और ब्लिट्ज टूर्नामेंट जीता है? मैग्नस कार्लसन। तेरह मई 2024 को इदा इदासीसा नोंगरांग किस राज्य की पहली महिला पुलिस महानिदेशक नियुक्त हुई है? इदासीसा नोंगरांग किस राज्य की पहली महिला महानिदेशक नियुक्त हुई है? मेघालय राज्य की। किसे कनाडा ने मैकगिल यूनिवर्सिटी में मानद डायरेक्टर की उपाधि से सम्मानित किया गया है? डॉक्टर सौम्या स्वामीनाथन। भारत और किस देश ने शाहिद बेहत बेहेशती बंदरगाह के संचालन के लिए दीर्घकालिक समझौते पर हस्ताक्षर किए? ईरान। तेरह मई 2024 को किसने फ्रेंच मोटो जीपी जीता है? किसने फ्रेंच मोटो जीपी जीता है? जॉर्ज मार्टिन। 14 मई 2024 को एफ वाई ट्वेंटी फोर में कौन सा देश भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार बना है? चीन। 14 मई 2024 को गोला फेंक स्पर्धा में राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाने वाली एकमात्र खिलाड़ी कौन बनी है? आभा खटुआ। किस देश के क्रिकेटर जेम्स एंडरसन ने संन्यास की घोषणा की है? इंग्लैंड। 15 मई 2024 को ओलंपिक में ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाली पहले भारतीय पुरुष पहलवान कौन बने हैं? अमन सहरावत। 14 मई 2024 को किसने ग्लोबल एक्सीलेंस अवार्ड्स जीता है? चंद्रकांत सतीजा। चंद्रकांत सतीजा ने ग्लोबल एक्सीलेंस अवार्ड जीता है।
14 मई 2024 को किसने चंद्रमा पर पहला रेलवे स्टेशन सिस्टम बनाने की योजना बनाई है? नासा ने। भारत के 85 शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? पी श्याम निखिल। पी श्याम निखिल भारत के पचासवें 85 शतरंज ग्रैंड मास्टर बने हैं। 14 मई 2024 को किस देश में सुअर की किडनी लग लगवाने वाले पहले व्यक्ति का निधन हुआ है? अमेरिका देश में। विश्व हाइड्रोजन शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? रॉटरडैम, नीदरलैंड। 15 मई 2024 को किस देश की सबसे बड़ी कौशल प्रतियोगिता इंडिया स्किल्स 2024 का उद्घाटन कहाँ हुआ है? नई दिल्ली। नासा ने किसे अपना पहला चीफ एआई ऑफिसर पहला चीफ एआई ऑफिसर नियुक्त किया है? डेविस सलवान गिनी। 15 मई 2024 को गाजा के रफा शहर में किस पूर्व भारतीय सेना अधिकारी का निधन हुआ है? वैभव अनिल काले। किसे भारत की सबसे ऊंची सुरंग के रूप में मान्यता मिली है? सेला सुरंग। 15 मई 2024 को जारी रिपोर्ट के अनुसार भारत का शीर्ष उच्च शिक्षा संस्थान कौन सा बना है? आईआईएम अहमदाबाद। 15 मई 2024 को किसे साहित्य अकादमी फेलोशिप साहित्य अकादमी फेलोशिप से सम्मानित किया गया है? रॉस्किन बॉन्ड को। 15 मई 2024 को किसे यूनेस्को की memory of the world regional register में शामिल किया गया है? पंचतंत्र, रामचरितमानस तथा सद सहदयोलोक लोकन। किसने टेबल टेनिस की वर्ल्ड रैंकिंग में टॉप 25 में जगह बनाई है? मनिका बत्रा। भारतीय वायुसेना ने दुनिया के पहले एयरलिफ्ट पोर्टेबल अस्पताल भीष्म।
का सफल प्रशिक्षण कहाँ किया? आगरा में। 16 मई 2024 को भारत यूएस भारत यूएस का सातवां संयुक्त आतंकवाद विरोधी मॉक ड्रिल अभ्यास तर्कस कहाँ आयोजित किया? तर्कस कहाँ आयोजित हुआ है? कोलकाता। 16 मई 2024 को किस देश ने फतह दो रॉकेट, फतह सेकेंड रॉकेट प्रणाली का सफल प्रशिक्षण प्रक्षेपण किया है? पाकिस्तान देश। 16 मई 2024 को किस बैंक ने भारत का पहला virtual credit card Pixel launch किया है? एचडीएफसी बैंक ने। 16 मई 2024 को किस देश ने दुनिया का पहला सिक्स जी डिवाइस लॉन्च किया है? जापान। 16 मई 2024 को फोन पे ने किस देश में यूपीआई सेवा शुरू की है? श्रीलंका देश में। 16 मई 2024 को किस भारतीय फुटबॉलर ने अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल से संन्यास लिया है? सुनील छेत्री। 16 मई 2024 को किस कंपनी के कृषि ड्रोन डीजीसीए ने सर्टिफिकेट प्राप्त हुआ है? AITMC ventures ventures AITMC ventures. 16 मई 2024 को केदारनाथ यात्रा के संचालन के लिए उत्तराखंड पुलिस ने कौन सा ऑपरेशन शुरू किया है? ऑपरेशन मर्यादा। 16 मई 2024 को नेशनल एथलेटिक्स फेडरेशन कप में नीरज चोपड़ा ने कौन सा पदक जीता है? स्वर्ण पदक। 16 मई 2024 को कांस फ़िल्म फेस्टिवल 2024 में भारतीय पवेलियन का उद्घाटन किया गया है। फ्रांस।
2023 में वैश्विक इंटरनेट शटडाउन में कौन शीर्ष पर रहा? भारत। बिमस्टेक BIMSTEC की तीसरी EPG बैठक कहाँ हुई है? ढाका। किस राज्य ने अपना 49 स्थापना दिवस मनाया है? 16 मई 2024 को किस राज्य ने अपना 49 स्थापना दिवस मनाया है? सिक्किम राज्य ने। 17 मई 2024 को रक्षा पर बारहवीं भारत मंगोलिया संयुक्त कार्य समूह की बैठक कहाँ आयोजित हुई है? उलानबातर। 17 मई 2024 को Nandini dairy T twenty world cup के लिए किस देश की प्रायोजक बनी है? स्कॉटलैंड। 17 मई 2024 को किस देश में माउंट इबू ज्वालामुखी फटा है? माउंट इबू ज्वालामुखी फटा है इंडोनेशिया देश में। 17 मई 2024 को पूर्व सैनिक कल्याण विभाग ने कौन सा अभियान आयोजित किया है? समाधान अभियान। लाई चिंग ते को किस देश का राष्ट्रपति नामित किया गया है? ताइवान देश का राष्ट्रपति नामित किया गया है। विश्व के सबसे ऊंचे प्रतिस्पर्धी स्विमिंग पूल का उद्घाटन कहाँ हुआ है? भूटान। सूचना अनुसार आईआईटी दिल्ली कहाँ अपना पहला शैक्षणिक सत्र 24-25 शुरू करेगा? अबू धाबी। 18 मई 2024 को एलोर्डा कप 2024 में निखत जरीन को कौन सा पदक जीता है? स्वर्ण पदक। अपने सभी ग्लेशियर को खोने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है वेनेजुएला।
अपनी सभी ग्लेशियर को खोने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है Venezuela. FIFA women's world cup 2027। FIFA women's world cup 2027 की मेजबानी कौन करेगा? ब्राज़ील। फोर्ब्स की सर्वाधिक कमाई वाले एथलीट्स की लिस्ट में कौन शीर्ष पर है? Cristiano Ronaldo. 19 मई 2024 को जारी Times Higher Education Young University ranking 2024 में कौन शीर्ष पर रहा है? महात्मा गांधी यूनिवर्सिटी। आईपीएल 2024 में सर्वाधिक छक्के लगाने का रिकॉर्ड किसने बनाया है? सनराइज हैदराबाद। 19 मई 2024 को किसे पीएसयू समर्पण अवार्ड से सम्मानित किया गया है? हेमंत खत्री। 19 मई 2024 को किस देश के राष्ट्रपति इब्राहिम रईसी इब्राहिम रईसी का हेलीकॉप्टर क्रैश से मौत हो गया? मौत हो गई ईरान देश के राष्ट्रपति। 19 मई 2024 को किसने मिस पिंक नेपाल 2024 का खिताब जीता? मिस पिंक नेपाल 2024 का खिताब जीता अनमोल राय। 20 मई 2024 को किसने इटालियंस ओपन 2024 का एकल खिताब जीता है? क्रमशः अलेक्जेंडर ज़वेरेव तथा ईगा स्विएटेक। संयुक्त राष्ट्र ने 2024 में भारत की विकास दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? 6.9 प्रतिशत। किस राज्य की 16 साल की काम्या ने माउंट एवरेस्ट फतह किया है? झारखंड राज्य की सौम्या काम्या ने माउंट एवरेस्ट फतह किया है। 20 मई को किस देश से भारतीय सेना को सत्ताईस हजार A K two zero three assault rifle प्राप्त हुई है? रूस। 20 मई 2024 को दीप्ति जीवन जी ने विश्व पैरा एथलेटिक्स चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? स्वर्ण पदक।
किस राज्य की ज्योति रात्रे माउंट एवरेस्ट फतह करने वाली सबसे कम, सबसे अधिक उम्र की महिला बन गई है? ज्योति रात्रे माउंट एवरेस्ट फतह करने वाली सबसे अधिक उम्र की महिला बन गई है मध्य प्रदेश। किसे श्रीलंका में भारतीय मूल के तालिमों के 200 वर्ष पूरे होने की स्मृति में पहला डाक टिकट मिला है? श्री श्री रविशंकर को। एनसीबीसी की रिपोर्ट के अनुसार 2024 से 2022 तक एससी छात्र नामांकन में कितने प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है? 44 प्रतिशत। किस राज्य सरकार ने लुप्तप्राय मेतेई टट्टुओं को बचाने के लिए कदम उठाया है? मणिपुर राज्य सरकार। एलन मस्क ने किस देश में स्टारलिंक सेवा की शुरुआत की है? इंडोनेशिया। किसने एमिलिया रोमांगा ग्रैंड प्री 2024 जीती है? मैक्स वर्स्टैपन। किसने फलों को पकाने के लिए कैल्शियम कार्बाइड का इस्तेमाल के खिलाफ चेतावनी जारी की है? FSSAI। 22 मई 2024 को भारत की एकता भयान एकता भयान ने पैरा एथलेटिक्स चैंपियन में कौन सा पदक जीता? स्वर्ण पदक। 22 मई 2024 को जारी वैश्विक यात्रा व पर्यटन सूचकांक में कौन शीर्ष पर रहा? अमेरिका। 22 मई 2024 को कृत्रिम बुद्धिमत्ता एआई ग्लोबल फोरम कहाँ खोला गया है? सियोल। 22 मई 2024 को जारी ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स में कौन शीर्ष पर रहा है? बर्नार्ड बर्नार्ड अर्नॉल्ट। किस राज्य सरकार किस राज्य ने आपदा प्रबंधन के लिए DRIMS प्लेटफॉर्म का अनावरण किया है? असम राज्य।
22 मई 2024 को आयरलैंड, नॉर्वे और किस देश ने फिलिस्तीन को एक देश के रूप में मान्यता दी है? स्पेन। 22 मई 2024 को IOCL ने भारत के पहले प्रीमियम फ्लू XP hundred की पहली खेप किस देश की निर्यात की है? श्रीलंका। 22 मई 2024 को कांस रेड कारपेट पर पहली भारतीय प्रेजेंट डायरेक्टर कौन बनी है? आर्मी माला बरुआ। 22 मई 2024 को एआई फीचर्स के साथ कोपायलट प्लस पीसी लॉन्च किया है। माइक्रोसॉफ्ट। 22 मई 2024 को किस देश के पर्वतारोही सिरबाज खान ने बिना ऑक्सीजन के माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई की है? पाकिस्तान। प्रीति स्मिता भोई ने आईडब्ल्यूएफ वर्ल्ड यूथ चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? स्वर्ण पदक। एएफसी महिला एशिया कप 2026 की मेजबानी कौन करेगा? ऑस्ट्रेलिया। 23 मई 2024 को किस देश की कामी रीता शेरपा ने माउंट एवरेस्ट पर तीसवीं बार चढ़ाई करके नया रिकॉर्ड बनाया है? नेपाल। 23 मई 2024 को किस हाईकोर्ट ने 2010 के बाद जारी सभी ओबीसी प्रमाण पत्रों को रद्द कर दिया है? Kolkata high court Calcutta high court. कौन अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का निन्यानवे नाइन्टी नाइन सदस्य बना है? 23 मई 2024 को कौन अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का 99 सदस्य बना है? स्पेन। कहाँ बौद्ध त्योहार सागा दावा मनाया गया? 23 मई 2024 को कहाँ बौद्ध त्योहार सागा दावा मनाया गया? सिक्किम। 23 मई 2024 को आई रिपोर्ट के अनुसार भारत में कितनी गंगा डॉल्फिन पाई गई है? चार हजार।
एस्ट्रोनॉमी में सो पुरस्कार 2024 किसे मिला? श्रीनिवास कुलकर्णी। 2023 23 मई 2024 को किस हवाई अड्डे ने zero waste to land field landfill zero waste to landfill का दर्जा हासिल किया है? तिरुवनंतपुरम हवाई अड्डा। यूएई के राष्ट्रपति यूएई के राष्ट्रपति ने किस देश के राजदूत को प्रथम श्रेणी स्वतंत्रता पदक प्रदान किया है? पराग्वे। 24 मई 2024 को मोरियप्पन थंगावेलु ने विश्व पैरा एथलेटिक्स चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? स्वर्ण पदक। कौन सा देश भारत को अगली पीढ़ी के परमाणु ईंधन की आपूर्ति करेगा? रूस देश। किस देश ने 2023-24 में record seventeen seventy seven seven eight seven hundred seventy eight billion dollar का निर्यात दर्ज किया है? भारत देश। किस कंपनी ने सोशल बोर्ड का अधिग्रहण किया है? नॉइज। विश्व की सबसे ऊंची खगोलीय वैधशाला का उद्घाटन कहाँ किया गया है? जापान। 24 मई 2024 को किस देश की लेखिका जेनी अर्पेनबैक ने अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2024 जीती जीता है? जर्मनी। किस राज्य की ई रिक्शा चालक आरती को यूके के महिला सशक्तिकरण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? उत्तर प्रदेश। 24 मई 2024 को दसवां विश्व जल मंच आधिकारिक तौर पर कहाँ आयोजित हुआ है? बाली। 24 मई 2024 को किस राज्य सरकार ने सरकारी अनुबंध नौकरियों में महिलाओं के लिए 33 प्रतिशत आरक्षण अनिवार्य किया है? कर्नाटक राज्य सरकार ने। 25 मई 2024 को संयुक्त राष्ट्र ने किस दिवस के रूप में घोषित किया है? विश्व फुटबॉल दिवस।
25 मई 2024 को यूएई ने संस्कृति और पर्यटन विभाग से किसे गोल्डन वीज़ा मिला है? रजनीकांत। 25 मई 2024 को विश्व का पहला 100 प्रतिशत बायोडिग्रेडेबल पेन बायोडिग्रेडेबल पेन कहाँ लॉन्च किया गया? भारत। 25 मई 2024 को दूरदर्शन ने किस नाम से दो एंकर लॉन्च किए हैं? एआई कृषि और एआई भूमि एंकर। 25 मई 2024 को किसने कांस फेस्टिवल में अनसर्टन रिगार्ड रिगार्ड श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार जीता है? अनसुईया सेन गुप्ता। 25 मई 2024 को ऑक्सफोर्ड इकोनॉमिक्स के ग्लोबल सिटीज़ इंडेक्स में भारत में कौन सा सिर भारत में कौन सा शहर शीर्ष पर रहा है? दिल्ली। 25 मई 2024 को किसे नासा के हॉल ऑफ फेम से सम्मानित किया गया है? मुनीब अमीन भट्ट। 26 मई 2024 को भारतीय मूल के किस वकील को अमेरिकी काउंटी सुपीरियर कोर्ट में जज नियुक्त किया गया है? जया बडिगा। 26 मई 2024 को किस देश ने अपने राष्ट्रपति के दर्शन पर आधारित एआई मॉडल लॉन्च किया है? चीन। किस देश ने ASMPA ASMPA supersonic cruise missile का सफल प्रशिक्षण किया है? फ्रांस देश ने। 26 मई को 26 मई 2024 को बंगाल की खाड़ी में बने चक्रवात रेमेल का नामकरण किस देश द्वारा किया गया है? ओमान। 27 मई 2024 को पहली एशियाई रिले चैंपियनशिप 2024 कहाँ आयोजित की की गई है? बैंकॉक।
27 मई 2024 को एशियाई चैंपियनशिप में दीपा कर्मकार ने कौन सा पदक जीता है? स्वर्ण पदक। 27 मई 2024 को सांख्यिकी और कार्यान्वयन मंत्रालय द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार अनएम्प्लॉयमेंट रेट में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? केरल राज्य। किसने कांस फेस्टिवल में film All We Imagine as Light के लिए ग्रांड प्रिक्स पुरस्कार जीता है? पायल कपाड़िया। 28 मई को जारी डब्ल्यू एस जे की रिपोर्ट के अनुसार 2023 में सबसे अधिक वेतन पाने वाले सीईओ कौन बने हैं? हॉक ई टैन। किस स्वतंत्रता सेनानी एवं क्रांतिकारी की जयंती मनाई गई? 28 मई 2024 को किस स्वतंत्रता सेनानी एवं क्रांतिकारी की जयंती मनाई गई? वीर सावरकर। 28 मई 2024 को कौन सा दिवस मनाया गया? विश्व भूख दिवस। विश्व भूख दिवस 28 मई 2024 को मनाया गया। 28 मई 2024 को किस देश ने अपना 17 गणतंत्र दिवस मनाया? नेपाल देश ने। 28 मई 2024 को कजाकिस्तान ने कहाँ परमाणु सुरक्षा पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन की अध्यक्षता की है? वियना। वियना। किस नेपाली महिला ने एक ही सीजन में तीन बार माउंट एवरेस्ट फतह किया है? 29 मई 2024 को किस नेपाली महिला ने एक ही सीजन में तीन बार माउंट एवरेस्ट फतह किया है? पूर्णिमा सेठ। 29 मई 2024 को WHO ने कहा walk the talk walk the talk योग सत्र कार्यक्रम का आयोजन किया है? जिनेवा। 29 मई 2024 को गेल इंडिया लिमिटेड ने भारत का पहला ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट कहाँ चालू किया है? मध्य प्रदेश।
29 मई 2024 को M O N A C O M O N A C O Grand Prix किसने जीता? Charles Leclerc. 30 मई 2024 को आर्थिक संकट से निपटने के लिए केंद्र ने किस राज्य को 21 25 3 इक्कीस हजार दो सौ तिरपन करोड़ रुपए की मंजूरी दी है? केरल राज्य। 30 मई 2024 को आर्थिक संकट से निपटने के लिए केंद्र ने किस राज्य को इक्कीस हजार दो सौ तिरपन करोड़ रुपए की मंजूरी दी है? केरल राज्य। 30 मई 2024 को टोक्यो विश्वविद्यालय द्वारा विश्व की सबसे ऊंची वैधशाला का उद्घाटन किया गया। विश्व की सबसे ऊंची वैधशाला का उद्घाटन किया गया चिली। 30 मई 2024 को किस राज्य ने अपना सैंतीसवां स्थापना दिवस मनाया? गोवा। गोवा राज्य ने अपना सैंतीसवां स्थापना दिवस 30 मई को मनाया। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। क्लास अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। मिलती हूँ मैं नए टॉपिक के साथ अगली क्लास में। जय हिंद, थैंक यू।